हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम कर रहे हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर है रात को सोने से पहले आपके बारे में डीप फीलिंग्स क्या सोच रहे हैं, डीप फीलिंग्स क्या हैं, डीप इमोशंस क्या हैं, क्या है उनके डीप थॉट्स आपको लेकर, ये हम आज की अपनी इस रीडिंग में देखने वाले हैं। ठीक है, तो ये रीडिंग पूरी डिटेल रीडिंग रहेगी, अच्छी तरीके से इस रीडिंग के ऊपर फोकस बना के रखिएगा आप। और मैं कोशिश करूँगी पूरी तरीके से कि ये रीडिंग आपके साथ resonate करे। ठीक, तो चलिए करते हैं इस रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं क्या कार्ड्स बताते हैं आपके बारे में। और एक रिमाइंडर आपको आ, मैं बता देती हूँ, कल सुबह आठ से साढ़े आठ के बीच में एक वीडियो आएगा। उस वीडियो में आपके डेली रूटीन का, या कहें तो डेली आपकी लाइफ कैसी जाएगी, आज का दिन आपका कैसा रहेगा, वो वीडियो रहेगा। यानी कि कल का दिन, कल के लिए रीडिंग होगी, तो कल का दिन आपके लिए कैसा रहेगा, आपको एंजल्स क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें उस रीडिंग में रहेंगी। तो आप उस रीडिंग को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। उस रीडिंग में काफ़ी कुछ चीज़ें बताई जाएंगी जिससे आपको रोज़ की ज़िंदगी में आगे बढ़ने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। सो डिवाइन हमें गाइड करें, डिवाइन हमें गाइड करें, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के लिए मुझे गाइड कीजिए। ओके, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के लिए मुझे गाइड कीजिए। ओके, क्या सोच रहे हैं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर? ओके ओके, एक्सपीरियंसिंग का कार्ड है, the master, okay, nothingness का card, compromise, thunderbolt, okay, trust का कार्ड है, बॉटम ऑफ the deck यहाँ पे है करेज का कार्ड, करेज की एनर्जी है यहाँ पे। <clears throat> सो, यहाँ की एनर्जी के अनुसार से क्या दिख रहा है, सबसे पहले तो आपके पार्टनर और आपके बीच में जो भी हो रहा है, जैसे भी हो रहा है, कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा चेंज हो रहा है, बहुत ही बड़ा चेंज कहें तो आपके पार्टनर के अंदर भी एक बहुत बड़ा चेंज आ रहा है या आया है। आपके पार्टनर के फीलिंग्स, आपके पार्टनर के इमोशंस में बहुत सारे चेंजेस आए हैं, देखने को मिले हैं। बहुत सारे चेंजेस जो है ये पर्सन करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं अपनी लाइफ में। और मुझे ये भी फील होता है जैसे कि आपके पार्टनर आपको लेकर, अपनी फीलिंग्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर के काफ़ी क्लियर हैं। मुझे ये भी लगता है जैसे कि आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं जो डिस्टर्ब करता है कुछ, तो वो है आपका इग्नोरेंस। आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ते हो, वो आपके पार्टनर को काफ़ी इग्नोर, मतलब आप इनको इग्नोर करके आगे बढ़ते हो, वही तकलीफ़ देता है आपके पार्टनर को। क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर? आपके पार्टनर ने अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ एक्सपीरियंस किया है, अच्छे लोगों का भी, बुरे लोगों का भी। अपने लाइफ में ऐसा नहीं है कि आप इनकी लाइफ में इनका पहला प्यार रहे हो, ऐसा भी नहीं है। आपके पार्टनर की लाइफ में पहले भी कई रिलेशन रहे हैं, कई मतलब दस पंद्रह नहीं कह रही हूँ, जस्ट एक दो रिलेशन रहे होंगे। और अभी का जो रिलेशन है, आपके साथ का जो रिलेशन है, वो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर कंपैरिजन भी करते हुए दिख रहे हैं। और इन्होंने जो पास्ट से एक्सपीरियंस किया है, पास्ट रिलेशनशिप से जो एक्सपीरियंस किया है, आपके पार्टनर उस एक्सपीरियंस को भी याद करते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं। मुझे ऐसा भी फील होता है जैसे कि आपके जो पार्टनर है ना, बहुत मैच्योर हैं, मैच्योर तरीके से जो है ये पर्सन आ, सोचते हुए दिख रहे हैं। आपके साथ क्या रहा, थर्ड पार्टी के साथ क्या रहा, आप इनके लिए बेटर हैं कि थर्ड पार्टी बेटर थी इनके लिए। ऐसा लगता है जैसे कि आपके पार्टनर जो है अंदर ही अंदर काफ़ी कुछ चीज़ें सोच रहे हैं, अपने मन की बातें आपसे शेयर भी नहीं कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे नो कांटेक्ट जोन मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि बहुत सारे लोगों का चल रहा है, ठीक है। और यहाँ ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर ने अपनी ज़िंदगी में बहुत एक्सपीरियंसेस देख कर लिए हैं, बहुत एक्सपीरियंस किया है इस पर्सन ने, जो भी रहा है, जैसा भी रहा है, कहीं ना कहीं ये अनएक्सपेक्टेड वे में रहा है, ठीक है। सो यस, मुझे यहाँ की एनर्जी के अनुसार से काफ़ी अच्छी चीज़ें देखने को मिली हैं, काफ़ी अच्छी चीज़ें, काफ़ी अच्छी चीज़ें जो है ना यहाँ पे देखने को, जानने को मिली हैं। ऐसा लगता है जैसे कि ये रिलेशनशिप कहीं ना कहीं काफ़ी स्टक रहा है, काफ़ी स्टकनेस मुझे नज़र आ रही है। ऐसा लगता है कि ये रिलेशनशिप जो है ना मुझे आ, बहुत ज़्यादा एक होता है ना कि टेंशन वाली, वो टेंशन वाली एनर्जी में मुझे नज़र आ रही है। यहाँ पे बहुत सारी कुछ चीज़ें हैं जो कि आपके पार्टनर आपको लेकर के डिसाइड करना चाहते हैं या आपको लेकर के करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, ये भी एनर्जी फील हो रही है मुझे। चलिए देख ही लेते हैं कि एक्सपीरियंसिंग का कार्ड क्या बता रहा है। डिवाइन हमें गाइड करें, क्या सोच रहे हैं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर एक्सपीरियंसिंग से, डिवाइन हमें गाइड करें। Five of wands, seven of swords and six of swords. Yes, मैंने कहा ना कि पास्ट में इन्होंने, पास्ट में इनके रिलेशनशिप रहे हैं पहले भी, आपसे पहले भी इनका रिलेशनशिप किसी ना किसी से रहा है जिसमें इनके बहुत आर्गुमेंट्स हुआ करते थे, बहुत लड़ाई, बहुत झगड़े, बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग्स, और यहाँ पे धोखे भी इनको मिले हैं पास्ट में, धोखे भी मिले हैं इनको पास्ट में और अच्छे खासे धोखे मिले हैं। और इस पर्सन का पास्ट शायद आप जानते होंगे या नहीं भी जानते होंगे तो मैं यहाँ पे बता रही हूँ। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर बहुत पुरानी बातों को लेकर के आ, सोचते हुए दिख रहे हैं, पुराने रिलेशनशिप्स के बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं कि कैसा रहा अभी तक मेरा, और ये जो पर्सन है क्या उन लोगों से अलग है, क्योंकि ये पर्सन ने जो धोखा खाया है ये बहुत गहरा वाला धोखा है, बहुत डीप जो है ना ये पर्सन सोचते हुए दिख रहे हैं। ऐसा लगता है कि जिस पर्सन के ऊपर इस पर्सन ने बहुत ट्रस्ट किया था उस पर्सन ने ही इनको जो है ना बहुत बड़ा धोखा दिया है। और उसके बाद से इस पर्सन ने डिसाइड किया मूव करने का, यानी कि मूव ऑन होने का। उसी वक्त आपसे इस पर्सन की मुलाकात हुई है, उसी वक्त आप इनकी ज़िंदगी में आए हो और उसी वक्त से आप दोनों के बीच में बातें होने स्टार्ट हुई, healing प्रोसेस स्टार्ट हुआ, आपके आने से ये पर्सन हील होने स्टार्ट हुए, आप इनको healing प्रोवाइड करने लगे कैसे भी करके। एक होता है ना कि हाँ, हम बात करते करते किसी को हील कर देते हैं, किसी की ऑरा इतनी ज़्यादा क्लियर होती है, इतनी ज़्यादा स्वच्छ होती है कि उसके साथ बैठ करके ही हमें पॉजिटिव वाइब आने लगती है। सो यस, आपके साथ भी आपके पार्टनर को बात करके ही पॉजिटिव वाइब आने लगी और यहाँ पे पॉजिटिविटी जैसे जैसे आई है वैसे वैसे आपके रिश्ते में कुछ बदलाव हुआ है, बहुत बदलाव हुआ है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है। The master की एनर्जी है। यस, आपके पार्टनर आपको कहीं ना कहीं एक कहते हैं ना कि अपनी अंधेरी काली रात में वो चमकता सा दीपक है ना, वो जो है ना आप हैं। काफ़ी शीतलता है आपके अंदर, काफ़ी प्यार भरा है आपके अंदर। आप इनके मन को वो पीस फील करवाते हो जो कि हर कोई इनके मन को वो पीस फील नहीं करवाता है। आपके पार्टनर के माइंड में है, आपके पार्टनर का माइंड काफ़ी एक्टिव है, काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। आप अपने पार्टनर के माइंड को पूरी तरीके से रिलैक्स कर देते हो और इस पर्सन ने ये रियलाइज़ किया हुआ है कि आप इनसे भी ज़्यादा एक्सपीरियंस वाले पर्सन हो। आपकी भी ज़िंदगी में ऐसा कुछ ना कुछ ज़रूर हुआ है जिससे आपको अपनी ज़िंदगी का एक्सपीरियंस हुआ है, लाइफ का एक्सपीरियंस हुआ है, लाइफ को कैसे जीनी चाहिए, लाइफ में क्या होना चाहिए, एकदम आपने एक्सपीरियंस किया है। बहुत प्यारा सा खूबसूरत सा एक्सपीरियंस रहा है आपका पास्ट में भी, और पास्ट की एनर्जी भी कुछ ऐसी ही रही है कि मतलब एक्सपीरियंस से भरी रही है आपकी, है ना, पूरी जर्नी। सो मुझे तो काफ़ी अच्छी वाइब दिख रही है। The master की एनर्जी क्यों है यहाँ पे, डिवाइन हमें गाइड करें। देखिए, queen of pentacles, the hierophant and star. मैंने कहा ना कि आप में कहीं ना कहीं ये पर्सन देखते हैं। आप इनसे अपना दुख नहीं कहते हो, आप इनसे कहते हो कि मैं खुश हूँ, मैं बहुत अच्छी हूँ या बहुत अच्छा हूँ, तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ठीक, जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि आपको ये पर्सन काफ़ी एक्सपीरियंस वाले पर्सन समझते हैं, काफ़ी आपको वो स्टार, वो मून की तरह ये पर्सन देखते हैं अपनी लाइफ में। सो यस, आपके पार्टनर आपके बारे में सोच रहे हैं कि यार इतना किसी के पॉजिटिव ऑरा कैसे हो सकती है कि उसने मुझे इतने बुरे वक्त से बाहर निकाल दिया, इतने बुरे वक्त से बाहर निकाल दिया और आज मैं उसके साथ नो कांटेक्ट में आ गया हूँ या आ गई हूँ। ये पर्सन के दिल में आप ही इनका प्यार हो, इनको ऐसा लगता है कि मेरे रिलेशनशिप चाहे जितने भी रहे हों, लेकिन असल में जो पहला प्यार मेरा रहा है वो यही पर्सन रहा है। इसी पर्सन से मुझे पहली बार प्यार हुआ है असल ज़िंदगी में, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस पर्सन ने अभी तक मुझे चीट नहीं किया है, इस पर्सन ने अभी तक मुझे कुछ ऐसा नहीं दिखाया है जिसके ऊपर मैं ट्रस्ट नहीं कर सकता, इसकी हर एक बातों पे मैं ट्रस्ट कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। आपके पार्टनर आपको एज अ मास्टर या कहें तो एज अ हीलर ये पर्सन देखते हैं और कहीं ना कहीं आप से इनको एडवाइस लेना भी काफ़ी पसंद है। आपके पार्टनर एडवाइस लेने में काफ़ी इंटरेस्टेड हैं, एडवाइस ले करके आपके साथ आगे बढ़ना इस पर्सन को पसंद है, एडवाइस के साथ आपके तरफ आगे आना इस पर्सन को पसंद है। सो यस, एडवाइस ले करके आपके पार्टनर आपकी लाइफ में आना चाहते हैं।
ठीक है, ये पर्सन कहीं एस्ट्रोलॉजर है या फिर कहीं एक tarot card रीडर भी हो सकते हैं, बट मुझे ख़ास तौर से एस्ट्रोलॉजर दिख रहे हैं यहाँ पे, जिनका कनेक्शन सीधे डिवाइन की तरफ से है, ईश्वर से कनेक्शन ये पर्सन का दिख रहा है। काफ़ी अच्छी एनर्जी दिख रही है मुझे इनकी भी। ठीक है, सो ये कुछ लोगों के पर्सन एस्ट्रोलॉजर हो सकते हैं। ओके, नो थिंगनेस की एनर्जी क्यों आई है यहाँ पे? आपके पार्टनर को खैर आपके बगैर आज रात काफ़ी सूनापन, काफ़ी अकेलापन, एक काली अंधेरी रात दिखाई दे रही है। ऐसा लगता है जैसे कि इस रात में, जैसे कहते हैं ना कि अमावस्या की रात होती है जिसमें कुछ भी नहीं दिखता है, चारों तरफ सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा होता है, वैसे ही आपके पार्टनर की ज़िंदगी में अंधेरा छा गया है। आपके पार्टनर की ज़िंदगी में इतना ज़्यादा अंधेरा है कि ये पर्सन समझ नहीं पा रहे कि इस अंधेरे में आपको कहाँ ढूंढे, आप इनको कहाँ मिलोगे, आप इनको मिलोगे भी कि नहीं मिलोगे, ये पर्सन को कोई आइडिया नहीं लग रहा है। अगर कोई अंधेरे में निकलता है ना तो वो रास्ता कौन सा अपनाएगा, उस अंधेरी रात में रास्ता कौन सा मिलेगा, उस इंसान को भी पता नहीं होता है। वैसे ही आपके पार्टनर की लाइफ में भी दिख रहा है मुझे, वो काली अंधेरी रात आज दिख रही है जिसमें ये पर्सन कहीं अकेले बैठे हैं, आसपास इनके कोई नहीं है, कोई इनका अपना नहीं है या कोई पराया भी नहीं है, सिर्फ ये अकेले आपके पार्टनर हो गए हैं। बहुत अकेलापन दिख रहा है मुझे। ओके, जस्ट अ मिनट। गुम है किसी के प्यार में दिल सुबह शाम। ये सॉन्ग सुना है आपने? ये सॉन्ग ज़रूर सुनना क्योंकि ये सॉन्ग चैनल हो रहा है मुझे। <laughs> गुम है किसी के प्यार में ये दिल सुबह शाम। ओ तेरा नाम आए राम। डिवाइन हमें गाइड करें। मैं गाना गाने में व्यस्त हो गई थी। <laughs> Okay, seven of wands. Sorry किसी को मेरी आवाज़ अगर पसंद ना आई हो तो खेद है, खेद है दिल से। <laughs> सो, चलिए, यहाँ पे bottom of the deck chariot का कार्ड है। यहाँ पे आपके पार्टनर को सिर्फ और सिर्फ आपका इंतज़ार हो रहा है। ये पर्सन सोच रहे हैं कि आप कब आओगे, कब आओगे इनकी लाइफ में। ऐसा लगता है कि जैसे कि आपके पार्टनर आपके लिए जो फील कर रहे हैं बहुत स्पेशल फील कर रहे हैं आपके पार्टनर। <clears throat> आपके पार्टनर के अंदर मुझे दिख रहा है कि आपको जितना ये पर्सन प्यार करते हैं ना, जितना ये पर्सन प्यार करते हैं ना, उतना ये पर्सन किसी और से प्यार ही नहीं कर सकते हैं। नो नेवर। यहाँ पे ऐसा लगता है जैसे कि ये पर्सन अब अपने आप को ब्लेम कर रहे हैं कि इस पर्सन ने आपसे दूर होने का निर्णय क्यों लिया, आपसे अलग क्यों हुए ये पर्सन। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन अलग ही दिशा में बहते चले जा रहे हैं, अलग ही दिशा में ये पर्सन है, अलग ही वे में जो है ये पर्सन आगे बढ़ रहे हैं। इनको समझ में नहीं आ रहा है <clears throat> कि क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे करना है, कैसे नहीं करना है, बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा है आपके पार्टनर को। ठीक, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर के अंदर वो ऐसी एनर्जी है जो कि आ, कहते हैं ना कि आपके पार्टनर के अंदर वो है ना जो कहते हैं ना कि आ, नहीं हम समझ सकते या नहीं चीज़ें बन सकती हैं। ठीक है, सो ये वाली एनर्जी मुझे फील होती हुई दिख रही है। ओके, कॉम्प्रोमाइज़ की एनर्जी, कॉम्प्रोमाइज़, देखो जो भी हुआ है ना, आपके पार्टनर ने ये सोचा ज़रूर है कि जो भी हुआ है उसको कहीं ना कहीं पीछे छोड़ करके आगे बढ़ने का निर्णय लेना चाहिए, कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए यहाँ पे। ठीक है, कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए यहाँ पे इस रिश्ते में, क्योंकि यहाँ पे जो है ना आप दोनों को ही तो चैन नहीं है, दोनों ही एक दूसरे से प्यार करते हैं, दोनों एक दूसरे के लिए फील करते हैं, तो कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। एस ऑफ स्वॉर्ड्स, एकदम से आपके पार्टनर क्लियर हैं अपने थॉट्स के साथ, ये इनको कॉम्प्रोमाइज़ का ही रास्ता अपनाना चाहिए, इनको वही रास्ता अपनाना चाहिए क्योंकि इनके लिए वही रास्ता सही रहेगा। कॉम्प्रोमाइज़ करके रिलेशनशिप को आगे लेके जाना, कॉम्प्रोमाइज़ करके अपने आप को आगे लेके जाना, कॉम्प्रोमाइज़ करना ही चाहिए। यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर का मन है कॉम्प्रोमाइज़ करने का, कॉम्प्रोमाइज़ करके रिलेशनशिप में आगे बढ़ जाना आपके पार्टनर की एनर्जी में काफ़ी अच्छी दिख रही है मुझे। यहाँ पे ये पर्सन रोना नहीं चाहते हैं। यहाँ पे कहने का मतलब यही है कि आपके पार्टनर सोच रहे हैं कि अगर मैं उससे जुदा हो गया ज़िंदगी भर के लिए तो फिर तो मुझे रोना पड़ेगा, फिर तो मुझे वही प्रॉब्लम्स, वही सेपरेशन फेस करना पड़ेगा, वही चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी, है ना। और मुझे जो है आ, समझ नहीं आएगा कि क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे करना है, क्योंकि ये जो रिश्ता है ना ये बहुत ज़्यादा पेन दे रहा है, बहुत ज़्यादा पेन। ऐसा लगता है कि इस रिश्ते में जो है ना जितना प्योरिटी होना चाहिए, जितना क्लैरिटी होना चाहिए इस रिश्ते में, वो तो होना चाहिए ही चाहिए। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर बेइंतहा मोहब्बत करते हैं आपसे, बेइंतहा इनके दिल में जो है प्यार है आपके लिए। ठीक, मुझे ऐसा भी फील होता है कि ये पर्सन आपको छोड़ कर के कहीं और ये पर्सन नहीं आ, अपने रिश्ते को एडजस्ट करना चाहते हैं। मुझे दिखता है कि आपके पार्टनर में वो प्यार वाली, फीलिंग्स वाली, इमोशंस वाली चीज़ें हैं, आपके पार्टनर करते हैं आपसे, नो डाउट। ये पर्सन के दिल में दिमाग में बस आपको लेकर के ही ख्याल हैं, ठीक है। सो यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको जो है ना खो करके जो है मुझे ये दिख रहा है कि खुश नहीं है, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपसे बहुत प्यार करते हैं और कहीं ना कहीं ये पर्सन जब अलग हो गए हैं ना, ये पर्सन को और ज़्यादा आपकी याद आने लगी है, और ज़्यादा इनको लगता है जैसे कि मतलब कि समझ में नहीं आता है कि क्या होगा, फ्यूचर बनेगा भी कि नहीं बनेगा, क्योंकि फ्यूचर को लेकर के टेंशन होती है, है ना। तो फ्यूचर को फ्यूचर को लेकर के टेंशन होती है आपके पार्टनर को। ऐसा लगता है जैसे कि ये पर्सन इस रिलेशनशिप को निभा ही नहीं पाएंगे या आगे कुछ कर ही नहीं पाएंगे, ऐसी भी एनर्जी मुझे फील होती हुई दिख रही है, ठीक है। सो यस, टावर की एनर्जी, क्वीन ऑफ कप्स का card, okay, empress and moon. छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग है आप दोनों के बीच में और उसी का लेकर के कुछ चीज़ें ख़राब कर रहे हो आप दोनों के दोनों, जिसको मैं देख पा रही हूँ कि उन छोटी छोटी बातों की वजह से ही रिलेशनशिप का बिगड़ना स्टार्ट होता है और आपका रिलेशनशिप वहीं से बिगड़ भी रहा है, ठीक है। सो यस, मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ कि आपके रिश्ते में कहीं ना कहीं वो छोटी छोटी बात को लेकर के जो है ना रिश्ता जिस तरीके से बिगड़ा है, इस रिश्ते में अगर बनाना चाहते तो बन भी जाता है ये रिलेशनशिप, लेकिन क्या यहाँ पे एक डर मुझे नज़र आ रहा है, एक पेन मुझे नज़र आ रहा है। ऐसा लगता है जैसे कि आप दोनों के रिलेशनशिप में जो है ना बहुत ऑब्स्टिकल्स हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, उनको पार करना होगा। इमोशंस, फीलिंग्स हर तरीके से जो है ना आपको निभानी होगी इस रिलेशनशिप में, ठीक है। ट्रस्ट रखना होगा इस रिलेशनशिप में। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ट्रस्ट रखना होगा। Seven of cups, five of swords, six of pentacles. Okay, bottom of the deck है यहाँ पे जस्टिस की एनर्जी, एकदम काफ़ी अच्छी दिख रही है एनर्जी। आपके पार्टनर का कहना ये है या सोचना ये है कि दूसरों की बातों में न पड़ करके अगर हम दोनों इस रिश्ते को आगे बढ़ाते हैं, इस रिश्ते में कहीं ना कहीं वो क्लैरिटी लेकर के आते हैं, इस रिश्ते को कहीं ना कहीं हम दोनों आ, आ, इस रिश्ते में पेशेंस रखते हैं, दूसरों की बातों को नहीं सुनते हैं, दूसरों की बातों को इग्नोर करते हैं, तो हमारा रिश्ता काफ़ी अच्छा हो सकता है, काफ़ी पॉजिटिव हो सकता है। इस रिश्ते में जो एक पॉजिटिविटी आनी चाहिए वो पॉजिटिविटी ये है कि ये रिश्ता काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हो सकता है, काफ़ी पॉजिटिव हो सकता है। लेकिन इस रिश्ते में कहीं ना कहीं वो सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है जो कि कन्फ्यूज़न को क्रिएट कर रहा है। तो कन्फ्यूज़न नहीं होनी चाहिए, क्लैरिटी होनी चाहिए आपके पार्टनर का। ये मुझे सीन दिख रहा है आपके पार्टनर की एनर्जी के अनुसार से मुझे आपके पार्टनर के अंदर यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर कॉम्प्रोमाइज़ ही करना चाहते हैं और इनको ट्रस्ट है कि ये पर्सन आपको जस्टिस देंगे, ये पर्सन आपके साथ जस्टिस करेंगे, ये पर्सन को जस्टिस प्रिय है, सो यस ये पर्सन आपको जस्टिस देंगे। ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे आपके कार्ड्स में। रीडिंग को करती हुई मैं यहीं पे ख़त्म। और आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। अगर आप किसी का भला नहीं कर सकते हैं तो ईश्वर आपके बारे में क्या सोचेगा, समझ सकते हो ना कि आप कर्मा अच्छा नहीं करोगे तो किसी का आपका कर्मा कैसे अच्छा होगा। तो आपको भी अपना कर्मा सही करना चाहिए, है ना। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। और अगर आप चाहते हैं मुझसे अपनी पर्सनल tarot reading लेना या फिर आप चाहते हैं अपने जीवन के बारे में बहुत सारी कुछ चीज़ें जानना, जैसे कि डेली डेली आपको जानना है कि मेरा आज का दिन कैसा रहेगा, आज का दिन जो है आपको एक्यूरेट चाहिए कि आज का दिन मेरा कैसा रहेगा, आज मेरी लाइफ में कुछ अर्निंग होगी कि नहीं होगी, मुझसे सेविंग होगी कि नहीं होगी, आगे मैं कुछ कर पाऊँगा या कर पाऊँगी कि नहीं कर पाऊँगी, आपका बिजनेस कैसा रहेगा, बिजनेस डील कर रहे हो तो वो डील आपके लिए कैसी रहेगी, जिसके साथ कर रहे हो उसके साथ, जिसके साथ भी कर रहे हो वो आपके लिए प्रॉफिटेबल होगा कि नहीं होगा, है ना। कई बार होता है ना कि हम बिजनेस करते हैं तो सोचते हैं यार इसके साथ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, अगर हमने इन्वेस्टमेंट कर दी तो क्या ये सक्सेसफुल होगा कि नहीं होगा। अगर ऐसे ही डाउट्स आपके मन में हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके आप जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। मंथली जो है आप एक स्लॉट बुक कर लीजिए, मंथली हर पर डे पर डे मैं आपको आपकी प्रिडिक्शन निकाल के बताऊंगी पर डे, ठीक है। अगर आप एक बिजनेसमैन हैं तो बिजनेसमैन को एकदम, बिजनेसमैन है या वुमेन है, आपको तो एकदम लेना ही चाहिए, ठीक है। तो एकदम आप लोग ज़रूर लीजिए। अगर आपको अपनी कंपनी का नेम, अपने बच्चों का नेम, आपका नेम करेक्शन होता है, नेम करेक्शन होता है, नेम का भी प्रभाव बहुत पड़ता है, तो इन सारी चीज़ों के लिए जो है आप अपने आ, अपने प्रॉब्लम को लेकर के मेरे पास आ, आ सकते हैं। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। स्क्रीन पे नंबर नहीं दिख रहा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बार नंबर चेक कर लीजिए, ठीक है। मिलती हूँ मैं आपसे दोबारा किसी और रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye and take care.